हाँ जी, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Pariksha Guide पर। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Rajasthan Librarian 3rd Grade की वैकेंसी के बारे में। आपके द्वारा चार महत्वपूर्ण प्रश्न पूछे गए थे कि भर्ती कब तक आएगी, कितने पद पर आएगी, पाठ्यक्रम क्या रहेगा, एग्जाम कब तक होगा। तो दोस्तों, इन सभी बिंदुओं पर आज की वीडियो में हम लोग चर्चा करने वाले हैं बड़ी बारीकी से। तो बिना किसी देरी के वीडियो को करते हैं शुरू। दोस्तों, सबसे पहला प्रश्न, कितने पद पर वैकेंसी आने वाली है? दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि 2023 में 461 पदों पर मंजूरी मिल चुकी थी वित्त विभाग के द्वारा, लेकिन ये भर्ती का नोटिफिकेशन फाइनली नहीं आ पाया था किसी कारणवश से। वहीं पर 2022 में इससे पहले ये वैकेंसी आई हुई थी। उस वक्त 461 पदों पर वैकेंसी आई थी, जिसमें से कुछ पद खाली रह गए थे और वेटिंग लिस्ट भी जारी नहीं हुई थी। और जो 3rd Grade librarian थे उनका प्रमोशन सेकंड ग्रेड librarian में हो चुका था। तो इन सभी को मिलाकर पदों की संख्या बढ़ने वाली है। अनुमानित या संभावित पदों की संख्या मैं आपको बता दूं 750 से लेकर 800 पदों की संख्या रहेगी। जी हाँ दोस्तों, 750 से लेकर 800 पदों पर आपको librarian 3rd Grade की वैकेंसी देखने को मिलेगी। वहीं पर दोस्तों बात करें कि आखिर भर्ती कब तक आएगी। दोस्तों, जुलाई के इसी महीने में बजट पेश हो जाएगा राजस्थान का। अनुमान है कि जुलाई के अंतिम दिनों में या फिर अगस्त में आपको ये भर्ती देखने को मिल जाएगी। ये भर्ती rsmssb के द्वारा करवाई जाती है और इस बार उनकी प्रोसेस काफ़ी तेज़ है, ठीक है। वहीं पर अगर अगस्त में ये भर्ती का नोटिफिकेशन आता है तो आपको एक महीने का समय मिलेगा फॉर्म भरने के लिए, सितंबर तक का, ठीक है। वहीं पर अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर अनुमानित परीक्षा तिथि की बात करें कि एग्जाम कब तक होगा, तो ऐसा अनुमान है अगर अगस्त तक नोटिफिकेशन जारी हो जाता है तो दिसंबर में एग्जाम होने की पूरी पूरी संभावना रहेगी। कोई भी स्टूडेंट ये ना सोचे कि मुझे 6-7 महीने का समय मिलेगा, तो नहीं मिलने वाला है। लास्ट 2.5 से 3 महीने का ही समय आपको Rajasthan Librarian 3rd Grade की वैकेंसी में देखने को मिल सकता है, इससे ज़्यादा समय नहीं देगी आपको, ठीक है। तो इसीलिए आप लोग अभी से तैयारी में लग जाएं। वहीं पर दोस्तों बात करें पाठ्यक्रम क्या रहेगा, तो दोस्तों 2022 में जो पाठ्यक्रम था वो तो बदलेगा, क्योंकि आरपीएससी ने भी अपना पाठ्यक्रम चेंज कर दिया है और इस बार Rajasthan Librarian 3rd Grade का पाठ्यक्रम वही पाठ्यक्रम रहेगा जो Rajasthan Librarian 2nd Grade का है। आपके दो एग्जाम होंगे, दोनों दो दो सौ नंबर के होंगे, एक पेपर में 100 प्रश्न पूछे जाएंगे और वहीं पर फर्स्ट पेपर आपका जीके का रहेगा, जिसके अंदर राजस्थान का जीके पूछा जाएगा, राजस्थान का इतिहास, राजस्थान की कला संस्कृति, राजस्थान की जियोग्राफी, और वहीं पर आपसे राजस्थान की पॉलिटी से भी प्रश्न आने वाले हैं। वहीं पर इंडियन जियोग्राफी और वर्ल्ड जियोग्राफी से प्रश्न आएंगे, राजस्थान करंट अफेयर से प्रश्न आएंगे और मनोविज्ञान से प्रश्न आने वाले हैं। वहीं पर पेपर सेकंड जो होगा आपका, वो आपका सब्जेक्ट का होने वाला है लाइब्रेरी इंफॉर्मेशन साइंस का। उसके अंदर कुछ पार्ट आपका कंप्यूटर का रहने वाला है। एक बटा तीन आपकी नेगेटिव मार्किंग रहने वाली है। आपको पेपर करने के लिए दो दो घंटे का समय दिया जाएगा। ठीक है दोस्तों, वहीं पर दोस्तों आगे बात करते हैं। दोस्तों मैंने इस वीडियो में आपके सभी जवाब दे दिए हैं, चाहे वो कोई भी भर्ती कब तक आएगी, पूरी संभावना है जुलाई के लास्ट या अगस्त में आपको नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा। कितने पद पर आएगी, तो साढ़े सात सौ से लेकर आठ सौ पदों पर आपको ये वैकेंसी देखने को मिल जाएगी। पाठ्यक्रम क्या रहेगा, वही पाठ्यक्रम रहेगा जो librarian सेकंड ग्रेड का है। एग्जाम कब तक होगा, तो एग्जाम आपका दिसंबर तक होने की संभावना है। इसीलिए दोस्तों आप लोग अच्छे से तैयारी कर लो, ये बिल्कुल भी मत सोचना कि मुझे छः सात महीने का समय मिल जाएगा, तो नहीं मिलने वाला है इतना समय। आप पिछले भी एग्जाम उठाकर देखना, ढाई से तीन महीने में परीक्षाएं करवा ली जाती थी। वहीं पर वहीं पर दोस्तों जाते जाते कुछ लाइनें कहना चाहता हूं। कभी हार ना मानने की आदत, कभी हार ना मानने की आदत एक दिन जीतने की आदत बन जाती है। इसीलिए दोस्तों आप लोगों को हार नहीं माननी है। और दोस्तों अगर आप मेरे द्वारा दी गई जानकारी से संतुष्ट हैं तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।